यूरेन माइक्रो अल्ब्यूमिन टेस्ट की क्या विशेशता है आज की वीडियो में हम यही जानेंगे मेरा नाम डॉक्टर राच्ष्री है हमारे साथ जुरने के लिए आपकत हैं पिशाब में यूरेन माइक्रो अल्ब्यूमिन का जो टेस्ट है यह पिशाब की खास जांचों में से एक है यूरेन के जो स्पेशल टेस्ट माने जाते हैं उनमें से एक जांच यूरेन माइक्रो अल्ब्यूमिन की होती है और अक्सर मदू में या डायबिटीज के बिमारी के चलते यह टेस्ट करवाया जाता है कि डाइबिटीज की जो बिमारी है उसके बारे में एक बात समझना हमारे लिए आवश्यक है और वो यह है कि डाइबिटीज का जो संबंध है वो केवल हमारे रक्त में शक्कर की मात्रा से नहीं होता है जब हमारे रक्त में शक्कर की मात्रा बहुत लंबे समय तक बढ़ी हुई होती है तो उसका बुरा असर हमारे शरीर के विभिन अंगों पर पढ़ने लगता है इन में हमारी आँखों की रोश्नी हमारे रिदे का स्वास्थ हमारे शरीर की नस नाडियां यहां तक की हमारी तंत्रे काई जो नर्व्ज हैं इसके अलावा जो हमारे शरीर की घावों को भरने की जो क्षमता है लंबे समय तक बहुत जादा शकर की मात्रा थून में रहने से घाव भरने की क्षमता में कमी आ जाती है हमारे शरीर में और एक बहुत महत्वकून अंग जो है हमारे शरीर का हमारी गुर्दे हमारी किड् इन पर भी जो है अधिक मात्रा में शक्कर खून में जब रहती है तो उसका असर हमारे गुर्दों के स्वास्त पर पढ़ने लगता है और उसी के चलते पेशाब में माइक्रो cosìम infantry kasten की मात्रा जो है वो बढ़ने लगती है और यूरिन माइक्रो आल्वयूमिल गुर्दों की जो बिमारी है उसकी गंभीरता का सूचक है आले मेंड एक प्रोटीन है एक रसायन है जो हमारे खून में पाया जाता है और आम तोर पे almond की मातरा पिशाब में बहुत ही कम हो ती है 24 घंटे में करीब-करीब 30 milligram से वह कम almond potrzeb में पाया जाता है और गुर्दों की बिमारी के चलते धीरे-धीरे इस albumen की मातरा पिशाब में बढ़ने लगती है और करीब करीब 30 से 300 मिलिग्रान आल्बियोमिन 24 घंटे में पिशाब में पाने जाने की अवस्था को हम माइक्रो आल्बियोमिनूरिया कहते हैं और जैसा कि हमने जाना कि माइक्रो आल्बियोमिनूरिया गुर्दों की बिमारी की गंभीरता को दर्शाता है और इसलिए डाइबिटीज में गुर्दों के स्वास्त को जानने के लिए और साथ ही साथ बढ़ती हुई शक्कर का हमारे विभिन अंगों पर क्या असर पढ़ रहा है उसका एक अनुमान भी हमें माइक्रो आल्बूमेन उरिया की जाज करवाने से मिलने लगता है जब आपके डॉक्टर आपका डाइबिटीज का इलाज चालू करेंगे और आपकी शुकर जो है शकर की माकरा कंट्रोल में आने लगेगी और बाकी तरह से अगर आप स्वस्त हैं वो एक समय होता है जब ये यूरियन माइक्रो आल्बूमेन टेस्ट कराने के निर्देश आपको मिलते हैं शुरुआत में हो सकता है आपके डॉक्टर दो या तीन बार आपको ये जाज करवाने को कहें और उसके बार साल में एक बार इस जाज को करवाने के निर्देश समाने तोर पे आपको दिये जाएए यूरियन माइक्रो आल्बूमेन का जो टेस्ट है इसको करवाने के लिए पिशाब का जू नमोना है, वो सुबह उठते ही, पहला नमोना जो है, वो देने से पहला नमोना काफी उप्योगी होता है. और हमें आशा है की आज आपने डाइबिटीस के बारे में और यूरेन माइक्रो आलिमिन टेस्ट के बारे में कुछ नया जाना और ये वीडियो आपको पसंद आया हमारे साथ जुरने के लिए आपका थन्य